नमस्ते जी, पौष putrada ekadashi की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, हर एकादशी का अपना महत्व होता है। जैसे कि पिछली बार एकादशी का नाम सफला एकादशी था, क्योंकि सफला एकादशी मनाने से कार्यों में सफलता, दुश्मनों पर विजय प्राप्त किया जा सकता है। वैसे ही पौष putrada ekadashi श्रद्धापूर्वक मनाने से पुत्र प्राप्ति यानी संतान प्राप्ति और संतान की अभिवृद्धि के लिए खास महत्व बताया गया है। putrada ekadashi साल में दो बार आती है। अभी पौष मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी को पौष putrada ekadashi कहते हैं। छः महीने बाद सावन मास में फिर एक बार putrada ekadashi पड़ेगी, उसे सावन putrada ekadashi कहते हैं। putrada ekadashi पर खास करके श्री कृष्ण जी को पूजने से आपकी इच्छा पूरी होगी। वैसे मैं बता दूं, इस बार संतान प्राप्ति के लिए खास योग बन रहे हैं, क्योंकि 17 यानी गुरुवार को putrada ekadashi है और 19 यानी शनिवार को शनि प्रदोष व्रत मनाई जाएगी। शनि प्रदोष व्रत से पुत्र प्राप्ति की इच्छा पूरी होती है। इस वीडियो में मैं आपको putrada ekadashi मनाने की विधि और कथा सुनाऊंगी। साथ ही अगले दिन यानी 18 को पारण का शुभ मुहूर्त बताऊंगी। putrada ekadashi व्रत मुहूर्त जानते हैं। एकादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 17 जनवरी 2019 को रात के बारह बजकर तीन मिनट से और तिथि समाप्त हो रही है 17 जनवरी 2019 को रात के दस बजकर चौंतीस मिनट को। 18 जनवरी को पारण का समय सुबह सात बजकर अठारह मिनट से नौ बजकर तेईस मिनट तक। ठीक है दोस्तों, चलिए जानते हैं संतान प्राप्ति के लिए putrada ekadashi पूजन विधि। इस दिन बाल गोपाल की पूजा करनी चाहिए। पौष putrada ekadashi का व्रत रखने वाले श्रद्धालुओं को व्रत से पूर्व यानी दशमी के दिन एक वक्त का भोजन करना चाहिए, सात्विक भोजन करना चाहिए, यानी कि रात को डिनर नहीं करना चाहिए। व्रती को संयमित और ब्रह्मचर्य के नियम का पालन करना चाहिए। सुबह स्नान के बाद व्रत का संकल्प लेकर गंगा जल, तुलसी दल, तिल, फूल और पंचामृत से भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। व्रती को उपवास रहना चाहिए। संतान की इच्छा के लिए पति पत्नी को सुबह के वक्त संयुक्त रूप से भगवान श्री कृष्ण की उपासना करनी चाहिए। santaan gopal mantra का जाप करें और इसके बाद प्रसाद ग्रहण करें। भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप की पूजा करना निसंतान दंपतियों के लिए बेहद शुभ माना जाता है। संतान बाल गोपाल मंत्र एक ऐसा ही मंत्र है जो निसंतान दंपतियों के लिए आशीर्वाद समान माना जाता है। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते देहि मे तनयं कृष्ण त्वामहं शरणं गतः।
दोस्तों, ये santaan gopal mantra है। आपके लिए मैं एक बार और रिपीट करती हूँ, आप इस मंत्र का स्क्रीनशॉट निकालकर कंठस्थ कर लीजिए। 108 बार आपको इस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। मंत्र है ओम श्रीम ह्रीं क्लीं ग्लौम देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते देहि मे तनयम कृष्ण त्वामहं शरणम गतः। इस मंत्र के उच्चारण के साथ साथ आप अपने शयन कक्ष में श्री कृष्ण जी की बाल रूप की प्रतिमा रखें। इस प्रतिमा की श्रद्धा भाव से पूजा करते हुए उन्हें लड्डू, माखन, मिश्री का भोग हर रोज लगाएं। व्रत के अगले दिन द्वादशी पर किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन कराकर दान दक्षिणा देकर व्रत का पालन करना चाहिए। चलिए दोस्तों, अब सुनते हैं पुत्रदा एकादशी की पौराणिक व्रत कथा। महाराज युधिष्ठिर ने पूछा, हे भगवान, आपने सफला एकादशी का महात्म्य बताकर बड़ी कृपा की। अब कृपा करके यह बतलाइए कि पौष शुक्ल एकादशी का क्या नाम है, उसकी विधि क्या है और उसमें कौन से देवता का पूजन किया जाता है। भक्तवत्सल भगवान श्री कृष्ण बोले, हे राजन, इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है। इसमें भी नारायण भगवान की पूजा की जाती है। इस चर और अचर संसार में पुत्रदा एकादशी के व्रत के समान दूसरा कोई व्रत नहीं है। इसके पुण्य से मनुष्य तपस्वी, विद्वान और लक्ष्मीवान होता है। इसकी मैं एक कथा कहता हूँ, सो तुम ध्यानपूर्वक सुनो। भद्रावती नामक नगरी में सुकेतुमान नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके कोई पुत्र नहीं था। उसकी स्त्री का नाम शैव्या था। वह निपुति होने के कारण सदैव चिंतित रहा करती थी। राजा के पितर भी रो रो कर पिंड लिया करते थे और सोचा करते थे कि इसके बाद हमको कौन पिंड देगा। राजा को भाई, बांधव, धन, हाथी, घोड़े, राज्य और मंत्री, इन सब में से किसी से भी संतोष नहीं होता था। वह सदैव यही विचार करता था कि मेरे मरने के बाद मुझको कौन पिंडदान करेगा। बिना पुत्र के पितरों और देवताओं का ऋण मैं कैसे चुका सकूंगा। जिस घर में पुत्र ना हो उस घर में सदैव अंधेरा ही रहता है। इसलिए पुत्र उत्पत्ति के लिए प्रयत्न करना चाहिए। जिस मनुष्य ने पुत्र का मुख देखा है वो धन्य है। उसको इस लोक में यश और परलोक में शांति मिलती है, अर्थात उसके दोनों लोक सुधर जाते हैं। पूर्व जन्म के कर्म से ही इस जन्म में पुत्र, धन आदि प्राप्त होते हैं। राजा इसी प्रकार रात दिन चिंता में लगा रहता था।
एक समय तो राजा ने अपने शरीर को त्याग देने का निश्चय किया, परंतु आत्मघात को महान पाप समझकर उसने ऐसा नहीं किया। एक दिन राजा ऐसे ही विचार करता हुआ अपने घोड़े पर चढ़कर वन को चल दिया तथा पक्षियों और वृक्षों को देखने लगा। उसने देखा कि वन में मृग, व्याघ्र, सुअर, सिंह, बंदर, सर्प आदि सब भ्रमण कर रहे हैं। हाथी अपने बच्चों और हथिनियों के बीच घूम रहा है। इस वन में कहीं तो गीदड़ अपने कर्कश स्वर में बोल रहे हैं, कहीं उल्लू ध्वनि कर रहे हैं। वन के दृश्यों को देखकर राजा सोच विचार में लग गया। इसी प्रकार आधा दिन बीत गया। वह सोचने लगा कि मैंने कई यज्ञ किए, ब्राह्मणों को स्वादिष्ट भोजन से तृप्त किया, फिर भी मुझको दुख प्राप्त हुआ। क्यों? राजा प्यास के मारे अत्यंत दुखी हो गया और पानी की तलाश में इधर उधर फिरने लगा। थोड़ी दूर पर राजा ने एक सरोवर देखा। उस सरोवर में कमल खिले थे तथा सारस, हंस, मगरमच्छ आदि विहार कर रहे थे। उस सरोवर के चारों तरफ मुनियों के आश्रम बने हुए थे। उसी समय राजा के दाहिने अंग फड़कने लगे। राजा शुभ शकुन समझकर घोड़े से उतरकर मुनियों को दंडवत प्रणाम करके बैठ गया। राजा को देखकर मुनियों ने कहा, हे राजन, हम तुमसे अत्यंत प्रसन्न हैं। तुम्हारी क्या इच्छा है सो कहो। राजा ने पूछा, महाराज आप कौन हैं और किस लिए यहाँ आए हैं? कृपा करके मुझे बताएं। मुनि कहने लगे कि हे राजन, आज संतान देने वाली putrada ekadashi है। हम लोग विश्वदेव हैं और इस सरोवर में स्नान करने के लिए आए हैं। यह सुनकर राजा कहने लगा कि महाराज, मेरे भी कोई संतान नहीं है। यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो एक पुत्र का वरदान दीजिए। मुनि बोले, हे राजन, आज putrada ekadashi है। आप अवश्य ही इसका व्रत करें। भगवान की कृपा से अवश्य ही आपके घर में पुत्र होगा। मुनि के वचनों को सुनकर राजा ने उसी दिन एकादशी का व्रत किया और द्वादशी को उसका पारण किया। इसके पश्चात मुनियों को प्रणाम करके महल में वापस आ गया। कुछ समय बीतने के बाद रानी ने गर्भ धारण किया और नौ महीने के पश्चात उनके एक पुत्र हुआ। वह राजकुमार अत्यंत शूरवीर, यशस्वी और प्रजापालक हुआ। श्री कृष्ण बोले, हे राजन, पुत्र की प्राप्ति के लिए putrada ekadashi का व्रत करना चाहिए। जो मनुष्य इस महात्म्य को पढ़ता या सुनता है उसे अंत में स्वर्ग की प्राप्ति होती है।